Hello everyone, welcome to my channel wheel of fortune double one double one. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइस। सो, आज की जो रीडिंग है बहुत स्पेशल रीडिंग, बहुत रिक्वेस्टेड रीडिंग है और आज की प्रेडिक्शन में हम देखेंगे कि जिनके साथ आपकी शादी होगी, बेसिकली आपके FUTURE HUSBAND या WIFE, उनके साथ आप फर्स्ट टाइम कैसे MILOGE, फर्स्ट मुलाकात कहाँ होगी, कैसे क्षण में होगी और इम्प्रेशंस आप दोनों के एक दूसरे के प्रति क्या होंगे फर्स्ट मीटिंग में, ये आज हम देखेंगे। सो, एक timeless reading है, general reading है, आप सबके लिए है, आप सब इसे देख सकते हो। सो, आज आपको अपने ऑफिशियल नेम का फर्स्ट लेटर चूज़ करना है। ओके, सो आज हम बेसिकली देखेंगे पूरे डिटेल में कि आपके FUTURE HUSBAND WIFE के साथ आपकी चीज़ें कैसे आगे बढ़नी स्टार्ट होगी। तो एक timeless reading है, general reading है, आप सबके लिए है। ओके, सो चलिए बिना किसी देरी के हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो आपके जो ऑफिशियल नेम है यहाँ पे फोर ग्रुप्स मौजूद हैं, ठीक है। सो अगर आपके नेम का first letter I U E A M या क्यू है तो आपको ग्रुप वन चूज़ करना है। अगर आपके नेम का first letter L X H P O या टी है तो आपको ग्रुप टू सिलेक्ट करना है। अगर आपके नेम का first letter K W G O C या एस है तो आपको ग्रुप थ्री चूज़ करना है। और अगर आपके नेम का first letter J V F B N Y Z या आर है तो आपको ग्रुप फोर चूज़ करना है। तो आप, आप अपने नेम के अकॉर्डिंगली पाइल को सिलेक्ट कर सकते हैं। सो, चलिए अब बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं। वैसे पेड पर्सनल रीडिंग्स की बुकिंग जो है अभी ओपन है। सो पेड रीडिंग्स के लिए, एनर्जाइज जेमस्टोन्स क्रिस्टल्स के लिए, ऑनलाइन Tarot क्लासेस के लिए, एक्टिवेटेड मिस्ट स्प्रे के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सअप नंबर पर, इंस्टा आईडी पर कांटेक्ट कर सकते हो। व्हाट्सअप नंबर, इंस्टा आईडी सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है और आपको मेरे स्क्रीन पे भी व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा। सो, चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं आज की प्रेडिक्शन को। हेलो ग्रुप नंबर वन, अगर आपके नेम का first letter I U E A M या क्यू में से शुरू होता है तो देख लेंगे कि आपके FUTURE HUSBAND या WIFE के साथ आपकी पहली मुलाकात कैसे होगी और एक दूसरे का इंप्रेशन कैसा रहेगा। सिर्फ timeless reading है, general reading है, आप सबके लिए, आप सब इसे देख सकते हो। बाकी डिटेल्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें। पेड रीडिंग्स अभी ओपन है तो पर्सनल रीडिंग्स के लिए, क्रिस्टल्स के लिए, Tarot या कैंडल क्लासेस के लिए या फिर activated mist spray and remedies के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सएप नंबर पर, इंस्टा आईडी पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सारे डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो जब तक मैं शफलिंग कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिएगा।
We have King of Cups, we have Two of Swords, we have the Wheel of Fortune, we have Six of Pentacles. Okay, so group number one, आपकी जो फर्स्ट मीटिंग होगी, सबसे पहले चीज़ क्लियरली यहाँ पर दिख रही है कि आप दोनों की जो फर्स्ट मीटिंग होगी वो पूरी तरीके से डेस्टिन्ड होगी, ठीक है। मतलब पहले से आपके भाग्य में, उनके भाग्य में लिखा हुआ है कि इस इस तरीके पे, इस तारीख पे, इतने समय में आप दोनों मिलोगे एक दूसरे से, ठीक है। और फर्स्ट दिन जब आप लोग मिलोगे तो आप लोग किसी वर्क प्लेस में मिलोगे एंड वो टाइमिंग एक ट्रांजिशनल टाइम होगा, जब लाइक दोपहर से जो शाम के वक्त का ट्रांजिशन स्टेट होता है ना कि आ, सन सेट हो रहा है धीरे धीरे, और जब सन सेट पूरी तरीके से होने वाला रहेगा उसी फेज़ में आप अपने लाइफ पार्टनर से मिलोगे फर्स्ट टाइम के लिए। और ये जो फर्स्ट टाइम होगा ये आप किसी ऐसे प्लेस में मिलोगे जहाँ पे इधर वो वर्क प्लेस है, लाइक किसी ऑफिस बिल्डिंग के अंदर या कहीं पे काम करने की जगह, कहीं पर भी हो सकती है, हॉस्पिटल वगैरह वगैरह। लाइक आपके वर्क प्लेस में इधर आप वहाँ पे सीखने जा रहे हो या आप वहाँ पे काम करते हो या आपका खुद का वहाँ पे ऑफिस हो, खुद का बिजनेस हो, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन मुझे यहाँ दिख रहा है वर्क प्लेस में और ईदर और एल्स कोई इवेंट जो कि वर्क रिलेटेड हो, जैसे कि सेमिनार्स होते हैं, वेबिनार्स होते हैं, ठीक है। बट मुझे यहाँ ऑनलाइन नहीं नज़र आ रहा है, मुझे लग रहा है फिजिकल फॉर्म में ही आप अपने लाइफ पार्टनर को फर्स्ट टाइम मिलोगे। तो फर्स्ट मीटिंग तो आपकी मुझे दिख रही है नॉर्मली होगी, लाइक एक दूसरे को देखोगे, जानोगे, लेकिन उसके बाद वाले वक्त में इस पर्सन की तरफ से, यानी कि आपके फ्यूचर या हस्बैंड वाइफ की तरफ से ही आपको प्रपोजल मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर क्लियरली दिख रही है। एंड जब इस पर्सन से आप मिलोगे एंड ये पर्सन आपको अप्रोच भी करेंगे कुछ टाइम बाद, तो भी आपके लाइफ में और भी ऑप्शंस, चॉइसेस रहेंगे। हो सकता है आप किसी रिलेशनशिप में ही रहो या फिर आपके पास लव लाइफ को आगे बढ़ाने के लिए प्रपोजल्स ऑलरेडी रखे हुए हों एंड आप कंफ्यूज्ड होगे, ठीक है। तो आप एक ऐसे स्टेट ऑफ माइंड में चल रहे होगे जहाँ पे आपको ऐसा फील होगा कि प्यार मेरे लिए बना है या नहीं बना है, मुझे अपने काम पे ध्यान देना है, मुझे काम में तरक्की करनी है। एंड उसी वक्त ये इंसान आपके लाइफ में आ जाएंगे एंड जब ये इंसान आपके लाइफ में आ जाएंगे तब भी आप किसी से कनेक्टेड रहोगे या कोई और इंसान आपके दिमाग में रहेगा शादी के लिए या प्यार करने के लिए, एंड then फिर चीज़ें आगे बढ़ेंगी। सो डेफिनेटली फर्स्ट मीटिंग आपकी वर्क प्लेस में ही मुझे होती हुई यहाँ पर क्लियरली नज़र आ रही है, वो भी एकदम इवनिंग जब होने ही वाली होगी उस वक्त में, ठीक है। एंड उसके बाद भी प्रपोजल इनके तरफ से मिलेगा, बट आप इन्हें अपनाने के लिए या इनको प्यार करने के लिए या इन्हें चूज़ करने के लिए बहुत वक्त लगाएंगे, because जब ये आपके लाइफ में एंटर करेंगे तो आपकी लाइफ दो मझधार में होगी। एक तो आप किसी और के बारे में सोच रहे होंगे, कोई और आपके दिल में होगा, और दूसरा आप अपना काम में ज़्यादा बेहतर कुछ करने की कोशिश कर रहे होंगे, ठीक है। तो you will be confused at that period of time in your life, ठीक है, ये चीज़ दिख रही है। चलिए फिर भी इंप्रेशन देखते हैं कि फर्स्ट मीटिंग में क्या चीज़ें होंगी, क्या बातचीत हो पाएगी आप दोनों की पहली मुलाकात में या नहीं। Let's check. Contract, okay, so आपके फ्यूचर स्पाउस जो होंगे, जो फ्यूचर लाइफ पार्टनर होंगे, उनका फर्स्ट मीटिंग में जैसे ही आपको देंगे वो लव एट फर्स्ट साइट होगा। जैसे ही वो आपको पहले दिन देखेंगे उसी दिन ये ठान लेंगे कि जीवन साथी तो आपको ही बनाना है, आपको ही प्रपोज करना है, आपको ही शादी करना है, मतलब बहुत पसंद कर लेंगे आपको। तो लव एट फर्स्ट साइट वाली चीज़ होगी कि उनको इंस्टेंटली क्लिक कर जाएगी कि आप ही हो उनके किस्मत में। ये उनको इंट्यूटिवली फील होगा, टू बी वेरी ऑनेस्ट। उससे ज़्यादा ये कुछ नहीं सोचेंगे, बस ये देखते ही आपको उन्हें ऐसा अंदर से फीलिंग आएगा कि यू आर दी वन, आप उनके लिए ही बने हो, ठीक है। आपके देख लेते हैं। We have, uh, women holding a heart. So मुझे लग रहा है फर्स्ट मीटिंग में भी, uh, फर्स्ट मीटिंग में या जब फर्स्ट टाइम मिलोगे आपके दिल में भी कहीं ना कहीं you know guitar बजने शुरू होंगी, आप भी कहीं ना कहीं उन्हें लाइक करोगे, आपको भी एक थोड़ा सा क्रश वाला मोमेंट होगा जहाँ पे आप भी उनको पसंद करोगे फर्स्ट मीटिंग में ही। ऑल्दो आप ज़्यादा सीरियस नहीं होगे या फिर आपको ऐसा नहीं लगेगा कि मुझे इससे शादी करनी है या इसके साथ मेरा कुछ हो सकता है, लेकिन उनको देखकर आप फ़िदा ज़रूर होगे आपके फ्यूचर स्पाउस को देखकर फर्स्ट टाइम के लिए, चाहे आपकी बात हो या ना हो। मुझे यहाँ पर बात होती हुई कम नज़र आ रही है, ठीक है, और बात होगी भी तो बहुत सारे लोगों के बीच में एकदम फॉर्मल तरीके से बात आपकी फर्स्ट टाइम होगी। बट मुझे लग रहा है ये आपको मा-, मान लेंगे कि आप ही उनके जीवन साथी हो, बिना कुछ जाने आपके बारे में, बिना आपका नाम तक जाने पॉसिबल है, और आप इनको देख के फ़िदा हो जाओगे, इनके पर्सनालिटी को देखकर, लुक्स को देखकर, and, uh, you know how, uh, they are going to, uh, uh, handle themselves, maintain themselves. तो ये सब देख के कहीं ना कहीं आपके दिल में भी वो एक होता है ना कि बटरफ्लाई पेट में, अ, उड़ता है, तो वैसी वाली फीलिंग मुझे, अ, दिख रही है आपके तरफ से। बट येस, आपके दिमाग में इतना कुछ नहीं चलेगा कि इनके साथ मेरा कुछ हो सकता है या नहीं, या मुझे अप्रोच करना चाहिए या नहीं, तो आप इतना ज़्यादा दिमाग नहीं लगाओगे। बस आपको ये पसंद आ जाएंगे, आपको बहुत प्यारे लगेंगे, आप फ़िदा हो जाओगे और आपको भी कहीं ना कहीं अट्रैक्शन, अ, फर्स्ट मीटिंग में फ़ील होगा, ठीक है। तो, अ, आपके फ्यूचर स्पाउस का लव एट फर्स्ट साइट होगा एंड आपका होगा अट्रैक्शन एट फर्स्ट साइट, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पर क्लियरली दिख रही है।
एंड और एक चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है कि आ, आपको कहीं ना कहीं ऐसा फील होगा ना फर्स्ट मीटिंग में, उनको देखते ही देखते आप तो उन्हें बहुत पसंद करोगे, आप आपको वो अट्रैक्टिव लगेंगे, लेकिन आपको कहीं ना कहीं ऐसा फील होगा कि maybe this person is out of your league. Like आप आप सोच भी नहीं सकते उनके बारे में कि वो आपके लाइफ में आए, आपसे शादी करें, तो आपको ऐसा फील होगा कि नहीं आउट ऑफ my league है तो मुझे उतना सीरियस नहीं होना चाहिए, but definitely I like that person. और अगर इन इनसे मेरी मुलाकात हो पाती फ्रिक्वेंटली या फिर हम लोग कनेक्ट कर पाते तो कितना अच्छा होता ना। ऐसे इस तरीके की इमेजिनेशन इमेजिनेशन में आप फर्स्ट टाइम रहोगे। सो ये पर्सन डेफिनेटली आपके वर्क प्लेस में कोई बहुत बड़े इंसान, कोई वीआईपी या आपके सीनियर या आपके बॉस, इस तरीके की चीज़ें भी हो सकती हैं, ठीक है। वेल नोन पर्सन जो कि हो सकता है कुछ you know सिखाने आ रहे हो, किसी सेमिनार में आ रहे हो। सो, इस तरीके की एनर्जी दिख रही है। बट ओवरऑल मुझे यहाँ दिख रहा है कि ऑल्दो आपको ये पसंद होंगे ना, आपको ऐसा लगेगा कि नहीं मुझ, मुझे तो ऐसा इंसान मिल ही नहीं सकता, और जब ये इंसान आपको खुद प्रपोज करेंगे तब भी आप डाउट में आ जाओगे कि is this even for real, क्या ये सच में हो रहा है मेरे साथ, क्या ये जेन्युइन प्रपोजल है या फिर इस इंसान के इरादे कुछ और है। तो ये सब आपके दिमाग में बहुत लंबा चलेगा, तो कहीं ना कहीं आपको बहुत टाइम लगेगा अपने FUTURE HUSBAND या WIFE की रियलिटी को जानने के लिए, उन्हें अपनाने के लिए, या उनके साथ you know relationship form करने के लिए या शादी करने के लिए। ये चीज़ यहाँ पर मुझे क्लियरली नज़र आ रही है। ओके सो गाइज, यहाँ ये थी आप लोग की रीडिंग। I hope आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please to like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइज, तब तक के लिए bye bye. Group one. Hello group number two. अगर आपके नेम का first letter L, X, H, D, P या टी है तो देख लेते हैं कि आपकी फर्स्ट मीटिंग आपके FUTURE HUSBAND and WIFE के साथ कैसी होगी एंड आप दोनों का इम्प्रेशन फर्स्ट मीटिंग में एक दूसरे के प्रति क्या होगा। सो timeless reading है, जनरल रीडिंग है, आप सबके लिए आप सब देख सकते हो। बाकी डिटेल्स के लिए, पेड रीडिंग्स के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सएप नंबर पर, इंस्टा आईडी पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सर्विसेज सारे ओपन है, चाहे वो क्रिस्टल्स की ऑर्डर प्लेसमेंट हो या फिर Tarot रीडिंग की स्लॉट्स के लिए हो या फिर Tarot क्लासेस, कैंडल कोर्स, सब कुछ ओपन है। तो आप डेफिनेटली रीच आउट करके अपने अकॉर्डिंगली सर्विसेज अवेल कर सकते हो। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो जब तक मैं शफलिंग कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिएगा। Okay, we have six of wands, we have queen of queen of swords, we have two of swords, We have the chariot. Oh my goodness, wow, group number <laughs> two. Okay, so let's see कि फर्स्ट मीटिंग आपके FUTURE HUSBAND या WIFE के साथ कहाँ होगी। ओह my God guys, आपकी फर्स्ट मीटिंग ना थ्रू ट्रैवलिंग होगी, ठीक है। बहुत क्लियरली दिख रहा है किसी सक्सेसफुल इवेंट में एंड थ्रू ट्रैवलिंग आपकी मीटिंग आपके FUTURE HUSBAND या WIFE के साथ होगी, किसी ऐसे जगह में जो बहुत सक्सेसफुल हो, कोई ऐसी इवेंट जिसको लाइक फॉर एग्जांपल किसी ने अपने सक्सेस की पार्टी रखी हो, किसी की शादी हो रही हो, किसी की लव मैरिज हो रही हो बेसिकली, ठीक है, या, अ, किसी का, अ, not birthday but, अ, किसी का अन्नप्राशन हो रहा हो, ठीक है, कोई मंदिर, कोई होली प्लेस जहाँ पे सिर्फ अच्छाई, ठीक है, सफलता, ये चीज़ें मुझे दिख रही है। ऐसी कोई एक इवेंट में, सिचुएशन में आप मिलोगे, ठीक है, या किसी ने कुछ और, अ, अचीवमेंट के लिए पार्टी थ्रो करी हो एंड उसमें आप दोनों मिलो, लेकिन ट्रैवलिंग ज़रूर होगा। ईदर आप ट्रैवल करके उस पर्टिकुलर प्लेस पे जाओगे या फिर आपके FUTURE HUSBAND या WIFE बहुत दूर से पर्टिकुलर प्लेस में आएँगे एंड then आप उनसे मिलोगे, ठीक है। तो ये जो भी इंसान होंगे दूर से आएँगे, आपके पर्टिकुलर रीजन या एरिया से नहीं बिलोंग करेंगे ये आपके FUTURE HUSBAND, and ना आप उनके वहाँ पर बिलोंग करेंगे। आप दोनों ही दूर दूर होगे, then आप दोनों ही हो सकता है ट्रैवल करके एक जगह आओ या फिर वो ट्रैवल करके यहाँ आए या आप ट्रैवल करके उनके वहाँ जाओ, ये पॉसिबिलिटी दिख रही है। बट आपकी मीटिंग इसी तरीके से होगी कि ट्रैवलिंग करके आप लोग किसी इवेंट को अटेंड करने जाओगे एंड उसी के थ्रू उस ट्रैवलिंग में हो सकता है कि आप दोनों की मुलाकात हो जाए एंड साथ में ही आप दोनों उस इवेंट को ज्वाइन करो, और एल्स हो सकता है कि ट्रैवलिंग, अ, करते वक्त मिलो, then अलग हो, then फिर उस इवेंट में मिलो, या ऐसा हो सकता है कि ट्रैवलिंग के बाद उस इवेंट में डायरेक्टली मिलो। तो ये पॉसिबिलिटीज़ अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग होंगी, बट ये चीज़ मुझे दिख रही है। ऑल्सो जब आप अपने फ-, अपने FUTURE HUSBAND या WIFE से फर्स्ट टाइम मीट करेंगे तो आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हो जाएँगे, ठीक है। आपको आपकी लाइफ में इमोशंस की कोई वैल्यू नहीं रहेगी, आपको ऐसा फील होता रहेगा कि लव इज़ अ वेस्ट, कोई मतलब नहीं, रिलेशनशिप्स कुछ नहीं होता है, वैसा सच्चा प्यार करने वाला नहीं मिल सकता। तो आप बहुत ज़्यादा अपने रूड फॉर्म में रहोगे जब आप इनसे मिलोगे, ठीक है। मतलब आपको कोई मतलब नहीं लड़कों से या लड़कियों से, जो भी आपका जेंडर हो उसके अकॉर्डिंगली कोई मतलब नहीं प्यार व्यार से। आप अपने लाइफ में अकेले होगे उस वक्त पूरे तरीके से, एकदम सिंगल लाइफ जी रहे होगे लंबे टाइम के लिए, माइंड में कोई इंसान नहीं होगा, ना ऑप्शंस होंगे, तो टोटली आप अनइंटरेस्टेड रहोगे एंड आपको ऐसा फील होगा कि शायद मेरे किस्मत में शादी, प्यार, मोहब्बत कुछ नहीं है और मुझे शायद ऐसे ही जीना पड़ेगा स्ट्रांग बन के। तो आप अपने, अ, प्रिटेंडिंग एनर्जी में रहोगे जहाँ पे अंदर से आप टूट चुके रहोगे और बाहर से आप स्ट्रॉन्ग रिजिड शो होते रहोगे। एंड then इस प्रिंस चार्मिंग से आपकी मुलाकात अचानक से होगी। Can you see this image? Can you see this guys?
This person will be so loving, cute and just like, uh, you know Prince Charming I would say, और प्रिंसेस, जो भी जेंडर हो उसके accordingly, but I am getting that vibe. और यहाँ पे आप लोग देखो, यहाँ पर, uh, ऑलमोस्ट इतनी अच्छी एनर्जी है कि मैं क्या बताऊँ, फुल ऑफ लव। तो होता है ना कि एक, uh, सच्चा प्यार करने वाला राज, सिंड्रेला वाली एनर्जी मुझे यहाँ दिख रही है। जैसे सिंड्रेला का you know उस राजकुमार से मीटिंग होता है, देन वो भाग जाती है, लेकिन फिर उसका जो प्रिंस चार्मिंग है उसे ढूंढ लेता है सिंड्रेला को, इजंट it? तो somehow I am getting that vibe from your pile group number two. So let's see impressions आप दोनों के एक दूसरे के प्रति क्या होंगे फर्स्ट मीटिंग में। Okay, we have attachment, heavy energy. So guys, मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आपके FUTURE HUSBAND या WIFE एक ऐसे इंसान होंगे ना जो कि आपको कुछ बोलने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन वो आपको समझ जाएंगे कि आपके दिलो दिमाग में क्या चल रहा है। And it is reality. हो सकता है आपको ये चीज़ अभी सुनते वक्त लगे कि नहीं ये टोटली बेसलेस हो, लेकिन ऐसा नहीं है। फर्स्ट इंप्रेशन में भी मुझे यहाँ नज़र आ रहा है कि ये इंसान आपके अंदर के अंदर के जो स्ट्रगल्स हैं, आपके अंदर का जो दुख है, आपके अंदर की जो अनसर्टनिटी या टेंशन है या सैडनेस, अलोननेस है, उसे ये पूरी तरीके से भांप लेंगे। वो कहीं ना कहीं भांप लेंगे कि आप जो दिख रहे हो बाहर से, जो strong, beautiful, confident, loving, abundant person जो आप दिख रहे हो, वो अंदर से नहीं हो। You need love, you need, you need attention, you need you know someone to support you, you need someone to take away, uh, all the sadness from you. ये चीज़ ये भांप लेंगे आपके, uh, फ्यूचर स्पाउस इंस्टेंटली आपको देखते ही देखते। एंड ये चीज़ हो सकता है ये आपको उस फर्स्ट मीटिंग में बोले भी कि maybe something is going wrong with you, and कहीं ना कहीं उन्हें ये चीज़ लग रही है। वो शायद आपको पूछेंगे भी कि आर यू ओके, क्या आप सच में खुश हो, क्या आपके दिमाग में कुछ चल रहा है। ये चीज़ मुझे यहाँ क्लियरली दिख रही है, ठीक है। तो आपके फ्यूचर स्पाउस डेफिनेटली, अ, आपके अंदर को झांक लेंगे बिना आपको जाने पहचाने या ज़्यादा बात किए, और वो जान लेंगे कि नहीं आप ज़िंदगी में खुश नहीं हो। एंड वो चीज़ उनको बहुत बॉदर करेगी कि ऐसा क्या है आपके अंदर, ऐसा क्या प्रॉब्लम हो गया है कि उन्हें ऐसा महसूस हो रहा है कि आप इतने सुंदर, खूबसूरत और इतने अच्छे लग रहे हो, तब भी कुछ ना कुछ मुझे एक टॉक्सिसिटी, नेगेटिविटी आपके अंदर से फील हो रही है। तो आपकी सैडनेस उन्हें बॉदर करेगी एंड डेफिनेटली बिकॉज आप दोनों एक दूसरे के लिए बने हो। एंड ये जो चीज़ है ना, बिन बोले समझ जाना, ये कितनों को नसीब होती है, आपको नसीब होंगे ये पर्सन। और ये फर्स्ट इंप्रेशन में ही मुझे दिख रहा है, ठीक है। टाइम तक नहीं लगेगा इनको, एक सेकंड का टाइम नहीं लगेगा आपको समझने में, और ये चीज़ लाइफ टाइम रहेगी। तो समझ लीजिए कि आपको कभी भी टेंशन नहीं होगी कि ये इंसान मुझे समझ नहीं पा रहा है या समझ नहीं पा रही है।
Seven chakra archangel Uriel number 41। Wow. So मुझे यहाँ दिख रहा है कि फर्स्ट इंप्रेशन, देखिए मुझे यहाँ दिख रहा है कि फर्स्ट टाइम जब आप दोनों की मुलाकात होगी, आप लोगों की बहुत सारी बात होगी, टू बी वेरी ऑनेस्ट, चाहे आप लोग कैसे भी मिलो थ्रू ट्रैवलिंग और इस, सक्सेसफुल इवेंट में, लेकिन आप दोनों की अचानक से बात ज़रूर शुरू हो जाएगी। एंड मुझे यहाँ दिख रहा है कि ये पर्सन खुद ही इनिशिएट करेंगे सामने से, ठीक है, कि आर यू ओके और मे I know you, इस तरीके की एनर्जी दिख रही है। देन आप दोनों की कैजुअल तरीके से बातें शुरू होंगी बहुत सारी चीज़ों को लेकर, लाइफ को लेकर, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। एंड कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे इस पर्सन के इंटेलेक्चुअल को देखकर। आपको कहीं ना कहीं फील होगा कि this person is so knowledgeable, so wise, so talented, ठीक है, एंड कितनी अच्छी बातें हैं इनकी। सो आप कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा you know inspired feel करेंगे the way they will talk to you. बहुत ज़्यादा उन्हें लाइक आपको ऐसा लगेगा कि ये इंसान बहुत खुश मिजाज है, ये कितना टैलेंटेड है, ये इसके पास कितना ज्ञान है, कितना अच्छे से बात कर रहा है, ये कितना मुझे समझ पा रहा है कि मेरे दिल में जो चल रहा है ये मुझे खुद उस बारे में पूछ रहा है, जबकि मैं you know उस चीज़ के लिए ओपन भी नहीं हूँ, ना मैंने कोई हिंट दी है, ना मैं सामने से फेस के थ्रू मैं अपना सैडनेस दिखा रही हूँ या दिखा रहा हूँ, बट स्टिल हाउ नॉलेजेबल और how you know empathetic this person is. तो आप उनके इंटेलेक्चुअल से प्यार कर बैठोगे फर्स्ट मीटिंग में, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मुझे यहाँ दिख रहा है कि दिमाग से दिमाग की कनेक्टिविटी या टेलीपैथिकली कनेक्शन फर्स्ट मीटिंग में ही आप दोनों की बन जाएगी। ये एक रियलिटी मुझे दिख रही है। Okay, so yeah it's a great thing. And then फिर मुझे लग रहा है कि स्मूथली आप दोनों का रिलेशनशिप स्टार्ट हो जाएगा, बिकॉज ये पर्सन आपको उस तरीके से समझेंगे जिस तरीके से आपने आपको किसी ने ना समझा हो, एंड आप उस तरीके से इंसान के साथ रहोगे, आ, you know, क्योंकि इस तरीके का इंसान आपने पहले कभी देखा नहीं हो कि जिनके रहने से ही आपके लाइफ में खुशियाँ आ रही हैं। सो ये थी आप लोग की रीडिंग गाइस। आई होप आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए bye bye group 2। Hello group number 3, अगर आपके नेम का फर्स्ट लेटर के डब्ल्यू जी सी ओ या एस से शुरू होता है तो देख लेते हैं कि आपकी पहली मुलाकात आपके FUTURE HUSBAND या WIFE से कहाँ होगी, कैसे होगी और एक दूसरे का you know impression एक दूसरे के प्रति क्या रहेगा। सो timeless रीडिंग है, general reading है, आप सबके लिए आप सब देख सकते हैं। पेड रीडिंग्स अभी ओपन है, तो पेड रीडिंग्स के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सअप नंबर पर, इंस्टा आईडी पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। सो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो जब तक मैं शफलिंग कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिएगा। Okay, let's see. We have King of Cups, We have Four of Wands, we have Ace of Coins, we have Knight of Coins. Wow, okay. आप दोनों की मीटिंग, फर्स्ट मीटिंग किस तरीके से होगी? देखिए यहाँ पे दो स्टोरीज दिख रही है। अब ये दो स्टोरीज में से आपके साथ फ्यूचर में कोई एक डेफिनेटली होगा, ठीक है। तो मैं दो स्टोरीज ही बता देती हूँ, तो आप दोनों स्टोरीज़ को याद रख लीजिएगा, या अगर आपके साथ ऐसा घटित हो चुका है तो उससे भी आप रेजोनेट कर सकते हो। सबसे पहले मीटिंग आपकी ऐसी होगी कि आप किसी के शादी में जाओगे and through mutual friends, mutual relative और म्यूचुअल कज़न्स आपकी मुलाकात इस इंसान से होगी। ये इंसान आपके कोई फैमिली मेम्बर या दूर के रिश्तेदार नहीं होंगे, लेकिन हाँ ये इंसान हो सकता है कि जिस शादी में आप जाओ उस शादी के लोगों के फ्रेंड या कोई जान पहचान के या उनके रिश्तेदार के रिश्तेदार हो सकते हैं। इस तरीके की एनर्जी दिख रही है। सो फर्स्ट मीटिंग आपकी किसी के मैरिज में, आपके फैमिली हो, आपके फ्रेंड की शादी में, आपके रिलेटिव, आपके कज़न की शादी में या किसी जान पहचान वाले की शादी में आप जाओ एंड then फिर आपके म्यूचुअल फ्रेंड्स या जिनकी शादी में गए हो उन्हीं के थ्रू आप दोनों की मुलाकात हो, ठीक है। दूसरा स्टोरी दिख रहा है कि ये एक अरेंज मैरिज प्रपोजल हो सकता है। फर्स्ट मीटिंग आपकी ऐसी होगी कि आपके आपके घर में या आपके पास ही इस इंसान का प्रपोजल आएगा एंड उस प्रपोजल को देखने के लिए हो सकता है कि आपके आपके FUTURE HUSBAND या WIFE आपके घर में पधारे फर्स्ट टाइम के लिए, आपको देखने के लिए, आपके परिवार को देखने के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है। तो दो चीज़ होंगी, दोनों में से कोई एक चीज़ डेफिनेटली होगा। या तो आपकी ये अरेंज मैरिज होगी, अरेंज मैरिज प्रपोजल होगी जिसकी वजह से फर्स्ट टाइम ये आपके घर में ही आएंगे और फर्स्ट मीटिंग आपकी इसी तरीके से आपके घर में या आप उनके घर जाओगे। ये भी हो सकता है आपके जेंडर के अकॉर्डिंगली, आपके कल्चर के अकॉर्डिंगली, ठीक है। या फिर ऐसा हो सकता है किसी के शादी में जाओ एंड उस शादी के थ्रू या जिस इंसान के शादी में जा रहे हो उनके थ्रू आपकी फर्स्ट मीटिंग इस इंसान से हो, ठीक है। ये चीज़ क्लियरली मुझे यहाँ पर दिख रही है। बट ये जो भी फर्स्ट मीटिंग होगी ये बहुत ही ज़्यादा you know matter करेगा आप दोनों के लाइफ में, because ये मीटिंग मेन मीटिंग मुझे दिख रही है, ठीक है। लाइक अगर आप किसी के शादी में जाकर भी मिलोगे ना इस इंसान से, तो भी वो उसी माइंडसेट से होगा कि वो आप दोनों की शादी करवाना चाह रहे होंगे या वो चाह रहे होंगे कि आप दोनों एक दूसरे के साथ you know tie up कर लो। तो जो मीटिंग होगी फर्स्ट मीटिंग वो कैजुअल नहीं होगी। अरेंज मैरिज प्रपोजल होगा तो भी शादी के इंटेंशन से मीटिंग होगी फर्स्ट मीटिंग। और अगर आपकी कोई मीटिंग करवाएगा किसी की शादी में तो वो इंसान भी आप दोनों की मीटिंग करवाएगा क्योंकि वो अंदर से चाहेगा या चाहेगी कि आप दोनों की भी कनेक्शन बने और आप दोनों की भी शादी जल्द से जल्द हो जाए एक दूसरे के साथ। ये इंटेंशन मुझे दिख रही है। तो जो फर्स्ट मीटिंग होगा वो आप दोनों के लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालेगा एंड उस फर्स्ट मीटिंग में ही मुझे दिख रहा है कि बहुत सारी चीज़ें प्रोसीड होने के चांसेस रहेंगे जिससे आपकी शादी इस इंसान के साथ जल्द से जल्द हो जाएगी। ये चीज़ यहाँ क्लियरली दिख रहा है। चलिए इंप्रेशंस देख लेते हैं।
We have woman holding a coin. So first impression आपके FUTURE HUSBAND की, आपके लाइक आपकी इंप्रेशन उनके ऊपर ये पड़ेगी कि वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। उन्हें ऐसा कहीं ना कहीं फील होगा कि you are a very confident person, बहुत ज़्यादा वाइस इंसान हो, बहुत स्टेबल इंसान हो, बहुत ज़्यादा पॉइज्ड हो, जेंटल हो एंड डेफिनेटली सक्सेसफुल हो। तो कहीं ना कहीं ओवरऑल वो आपकी क्वालिटीज़ को, the way you are looking that day, वो बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे आपको एंड कहीं ना कहीं वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड फील करेंगे आपके टूवर्ड्स। उन्हें ऐसा फील होगा कि आप में कुछ तो अलग बात है, आप में कुछ तो एक अलग नशा है जो उनको आपके तरफ खींच रहा है बार बार। तो कहीं ना कहीं फर्स्ट इंप्रेशन में वो इतने अट्रैक्शन फील करेंगे कि कहीं ना कहीं वो अपने आप को कंट्रोल करने की बहुत कोशिश करेंगे, टू बी वेरी ऑनेस्ट। तो एक खिंचाव महसूस ये डेफिनेटली आपके, अ, जो फ्यूचर, अ, स्पाउस होने वाले हैं वो फर्स्ट मीटिंग में ही आपके तरफ एक मैग्नेटिक पुल फील करेंगे एंड वो बहुत कोशिश करेंगे अपने आप को कंट्रोल करके एकदम you know अच्छे इंसान की तरह और एकदम सीधे इंसान की तरह बात करने का या चुप-चुप रहने का, ज़्यादा कुछ ना बोल देने का, ज़्यादा कम्प्लीमेंट ना करना, ये सारी चीज़ों को वो कंट्रोल करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। But overall this person will like you a lot on the first meeting self. आपकी देख लेते हैं आपकी क्या रहेगी इंप्रेशन, लाइक आप क्या सोचोगे अपने फ्यूचर स्पाउस को देखकर first time. We have strong warning number 10। तो कहीं ना कहीं मुझे यहाँ दिख रहा है कि एक नर्वसनेस आपके अंदर काम करेगा फर्स्ट मीटिंग में। जब आप इस इंसान को देखोगे तो कहीं ना कहीं आपको समझ नहीं आएगा कि आपको क्या सोचना चाहिए या क्या महसूस करना चाहिए। आप बहुत ज़्यादा मिक्स्ड सिग्नल्स में रहोगे। हो सकता है अपने पास्ट को लेकर या फिर इन जनरल आपको डर रहे किसी चीज़ का, या फिर आपको एक कन्फ्यूजन माइंड में घेरे कि इनसे क्यों मिलना हो रहा है या फिर ये क्यों आए हैं। अ, इस तरीके की एनर्जी मुझे दिख रही है। तो आपकी कुछ खास इंप्रेशन रही रहेगी इस इंसान को लेकर। आपको ऐसा लगेगा कि ये इंसान अब आ तो गए, कहीं इस इंसान के साथ मेरा सच में कुछ जुड़ ना जाए, और अगर जुड़ जाए तो सब कुछ अच्छा तो होगा ना, कहीं कुछ हम दोनों का जो है ज़िंदगी, मेरा ज़िंदगी बर्बाद ना हो इनके साथ जुड़ के या बात करके। तो आप बहुत ज़्यादा डुअल एनर्जी में रहोगे, बहुत ज़्यादा मिक्स्ड फीलिंग्स आपको आएगी एंड आप अच्छा बुरा कुछ नहीं सोच पाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है। तो एक ऐसे मोमेंट में होगा कि अगर ये marriage, uh, like arrange marriage proposal के थ्रू ये आएँगे तो भी आपको ऐसा लगेगा कि पता नहीं ये इंसान सही है या नहीं है। तो आप उनकी अच्छी या बुरी चीज़ों को देखने में फोकस नहीं करोगे, आपका ध्यान ज़्यादा अपने ऊपर रहेगा कि मेरे ज़िंदगी का क्या होगा, क्या अच्छा होगा मेरे साथ इनके साथ जुड़ के या बुरा होगा। और शादी के थ्रू भी मिलेगा तो कहीं ना कहीं आपको वो एनर्जी मिल जाएगी कि ये इंसान को आपसे कोई मिलवा रहा है या मिलवा रही है तो उसी इंटेंशन से कि आप दोनों की शादी हो, तो क्या मिलना सही है, क्या बात करना सही है, अगर गलत डिसीजन हमने ले लिया तो क्या होगा। तो आपका टेंशन ज़्यादा रहेगा फर्स्ट इंप्रेशन में रादर देन इनके बारे में सोचना। तो आप अपने फ्यूचर स्पाउस के बारे में उतना सोचोगे ही नहीं कि वो कैसे दिख रहे हैं, कैसे लग रहे हैं, कैसे उनकी, अ, इच्छा जाग रही है। आपके दि-, आपके दिमाग में यही सारे टेंशन चलते रहेंगे कि मेरा क्या होगा, क्या मेरा सही ज़िंदगी होगा इनके साथ, क्या ये सही इंसान होंगे मेरे लिए, क्या मुझे बात करनी चाहिए, क्या मेरा बात करके भी कोई फ़ायदा होगा, ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में रहेंगी टू बी वेरी ऑनेस्ट। तो आपका फोकस फर्स्ट मीटिंग में बिल्कुल भी नहीं रहेगा और फर्स्ट मीटिंग के बाद आप याद भी नहीं कर पाओगे कि उस दिन आपके FUTURE HUSBAND या WIFE कैसे लग रहे थे दिखने में, कैसे वो बात कर रहे थे एंड आपको उनसे मिलके कैसा लग रहा था। आप रिकॉल ही नहीं कर पाओगे बाद में कि मुझे एक्चुअली कैसा लग रहा था इनसे मिलके या इनको देखकर। तो जब होता है ना बाद में लोग पूछते हैं कि तुमने जब मुझे फर्स्ट टाइम देखा तो तुम्हें मेरा क्या अच्छा लगा या मैं तुम्हें कैसा लग रहा था, कैसी लग रही थी, तो आप बता ही नहीं पाओगे इनको, because आपका टेंशन कहीं और ही होगा। तो उस दिन आप कुछ सोच ही नहीं पाए थे, तो नेक्स्ट टाइम भी आप रिकॉल ही नहीं कर पाओगे कि यार मुझे तुम कैसे लगे थे, ठीक है। ये चीज़ दिख रही है। सो गाइज़ ये थी आप लोग की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please to like comment share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइज, तब तक के लिए bye bye. Group 3, hello group number 4। अगर आपके नेम का first letter J V F B N Y Z या आर है तो देख लेते हैं कि आपकी फर्स्ट मीटिंग आपके FUTURE HUSBAND या WIFE के साथ कैसे होगी, कहाँ पर होगी एंड आप दोनों का इंप्रेशन एक दूसरे के प्रति कैसा रहेगा फर्स्ट मीटिंग में। सो एक timeless reading है, general reading है, आप सबके लिए, आप सब इसे देख सकते हो। पेड रीडिंग सभी ओपन है। So paid readings, energize gemstones, crystals, online tarot classes, online candle wax reading classes, activated mist spray, या फिर आप रेमेडीज़ के लिए आप गिवन व्हाट्सएप नंबर पर, इंस्टा आईडी पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है और वीडियो में भी आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर दिख रहा होगा। तो चलिए, जब तक मैं शफलिंग कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिएगा। We have 10 of coins, we have the devil, we have Queen of Wands, we have King of Wands. Okay, cool, cool. <sighs> तो आपकी फर्स्ट मीटिंग कहाँ पर होगी? सो, देखिए, मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है कि आप किसी एक फैसिनेटिंग प्लेस में मिलोगे, बट उस प्लेस में आपका कुछ ना कुछ वर्क रिलेटेड वो एरिया होगा आपका। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप इस इंसान को किसी मॉल में मिल सकते हो, ठीक है, किसी फैंसी रेस्टोरेंट या कैफ़े में मिल सकते हो, किसी जिम में मिल सकते हो, ठीक है, या फिर किसी सैलॉन में मिल सकते हो, ठीक है। अब ऐसा हो सकता है कि जो मैंने अभी आपको एग्जांपल्स दिए उसमें हो सकता है कि आपका कोई काम रिलेटेड हो, इधर आप वहाँ पे कस्टमर बन के जाओ या फिर आपका काम वहाँ पे जॉब हो आपका, ठीक है, या फिर आपका खुद का वो बिजनेस हो, ऐसा भी हो सकता है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है कि इस तरीके के जगहों में आप इस इंसान से मिलोगे, ठीक है। एंड जब मिलोगे तो आ-, आसपास आपके बहुत लोग रहेंगे, ठीक है, आसपास बहुत लोग रहेंगे बेसिकली। एंड आप इस इंसान को you know, स्कूल कॉलेज में भी मिल सकते हो। कुछ लोगों के लिए मुझे दिख रहा है school, college, mall, gym, salon, fancy restaurant या फिर कैफ़े, ये मेजर जगह है जहाँ पे आप मिलोगे। एंड इसमें इधर आप कोई काम लेने जाओगे, इधर आप वहाँ के क्लाइंट हो गए या फिर आप वहीं के you know employ या वहीं के ओनर हो गए, ये चीज़ यहाँ दिख रही है, ठीक है। या तो वो होंगे, इस तरीके की एनर्जी दिख रही है। ओके, एंड uh, जब आप दोनों फर्स्ट टाइम मिलोगे तो उस टाइम पे आसपास बहुत सारे लोग रहेंगे जो अपनी अपनी चीज़ें करवा रहे होंगे या खुद इंजॉय कर रहे होंगे, ऐसी एनर्जी मुझे दिख रही है, ठीक है। या सब टीचर स्टूडेंट भी हो सकते हो, कुछ लोगों के लिए मुझे दिख रहा है टेन परसेंट लोगों के लिए, लेकिन टीचर स्टूडेंट की कॉम्बो भी दिख रही है यहाँ पे। इधर आप टीचर हो और वो स्टूडेंट है, या फिर वो टीचर है आप स्टूडेंट हो, ऐसी भी पॉसिबिलिटीज़ है, ठीक है। लेकिन इसी तरीके के प्लेस में आप मिलोगे जहाँ पे चीज़ें फैसिनेट करती हैं, बट आपका मेहनत भी किसी न किसी तरीके से जुड़ा है, चाहे वो क्लाइंट के रूप में, स्टूडेंट के रूप में जुड़ा हो, या फिर एम्प्लॉय के रूप में जुड़ा हो, या ओनर के रूप में जुड़ा हो, ठीक है। एंड uh, एक अच्छी जगह पे मिलोगे और ऐसी जगह पे जहाँ पे ऑलमोस्ट आसपास बहुत सारे लोग हैं, पब्लिक प्लेस है वो कहीं ना कहीं एक जगह का, ठीक है, किसी इंस्टीट्यूशन में ये चीज़ यहाँ दिख रही है। तो चलिए अब देख लेते हैं कि आप दोनों की इंप्रेशन फर्स्ट टाइम के लिए एक दूसरे के प्रति क्या रहेगा। We have contract. Wow, मुझे यहाँ दिख रहा है कि आपके जो फ्यूचर स्पाउस होंगे, FUTURE HUSBAND या WIFE, फर्स्ट टाइम में ही उन्हें कहीं ना कहीं ऐसा फील होगा कि आप उनके सोलमेट हो या फिर वो आपके साथ घर बसाना चाहते हैं, और उन्हें ऐसा फील होगा कि उन्हें आपको अप्रोच करना चाहिए। मतलब बहुत ही अच्छा वो फील करेंगे, इंस्टेंट क्रश आप उनके बन जाओगे और उन्हें ऐसा फील होगा कि शायद जिन्हें वो अब तक ढूंढ रहे हैं या चाह रहे हैं किसी के साथ सेटल डाउन करना, यू आर दी वन, आप वो इंसान हो जिनके साथ वो सेटल कर सकते हैं। और उनको फर्स्ट डे से ही मन करेगा आपको अप्रोच करने का, एंड वो बहाने ढूंढते रहेंगे कि कैसे वो आपको अप्रोच कर सकते हैं या आपके साथ डेटिंग स्टार्ट कर सकते हैं, एंड वो भी ऑफिशियल तरीके से, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रहा है। सो, कहीं ना कहीं आपके फ्यूचर स्पाउस अंदर से एक इंस्टेंट कनेक्शन आपके साथ फॉर्म करेंगे। पहले दिन जब भी आपको देखेंगे एज अ स्ट्रेंजर, आपके लिए अच्छा दिल में उनकी एक जगह बन जाएगी ऑटोमेटिकली, वो आपको सोलमेट के रूप में देखने लगेंगे एंड उन्हें कहीं ना कहीं फर्स्ट डे से ऐसा फील होने लगेगा कि आपको डेट करना ही है नो मैटर what, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर आप दोनों की सोलमेट कनेक्शन दिख रही है एंड आपके पर्सन जो है वो इस चीज़ को इंस्टेंटली कैच करेंगे, उस वाइब को, ठीक है। आपकी आ, आपकी देख लेते हैं आपकी क्या इम्प्रेशन होगी। We have angel of balance number 48। So देखिए मुझे यहाँ दिख रहा है कि फ़र्स्ट इंप्रेशन आपकी ऐसी होगी कि इस इंसान से मिलकर आपको अच्छा फील होगा, आप थोड़ा सा अच्छा फील करोगे, पॉजिटिव फील करोगे। लाइक इस पर्सन के ऑरा से आपको बहुत अच्छा महसूस होगा। अगर इनसे आप थोड़ा सा भी बात करोगे फर्स्ट मीटिंग में तो भी आपको बहुत अच्छा बैलेंस, सुकून सा अचानक से फील होने लगेगा, तो आप बहुत अच्छा फील करोगे एंड उस दिन आप बहुत ही अपलिफ्टेड फील करोगे। आपको ऑटोमेटिकली ऐसा फील होने लगेगा कि someone is finally there for you, आपको सपोर्ट करने के लिए, या फिर आपको ऐसा फील होगा कि मेरे साथ कोई है जो मेरे साथ में है एंड मुझे उसके लिए अच्छा लग रहा है। तो आप बहुत ज़्यादा इनके ऊपर फीलिंग्स जनरेट नहीं करोगे, या फिर आपको ऐसा भी फील नहीं होगा कि मुझे इंस्टेंटली अट्रैक्शन हो गया या मुझे प्यार हो गया या मुझे ये इंसान अच्छे लग रहे हैं। तो फर्स्ट मीटिंग में ऐसा कुछ भी नहीं होगा, लेकिन आपको कहीं ना कहीं फील होगा कि इस इंसान से बात करने के बाद मेरी ऑरा अपलिफ्ट हो गई एंड मुझे अब अच्छा लग रहा है, मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि मैं अब अकेला या अकेली नहीं हूँ। तो ये चीज़ को आप, अ, भाप पाओगे, आपको ऐसा फील होगा कि इस इंसान में कुछ अलग बात है जो बाकी इंसान के अंदर नहीं है अब तक आप जिनके भी you know, अ, जिनसे भी आपने बात करी हो। तो, अ, आपको इस तरीके की फीलिंग इस, अ, आपके फ्यूचर स्पाउस से मिलेगी एंड आप बहुत अच्छा फील करोगे। एंड मुझे लग रहा है कि, अ, you know जब मिल विल के जब एकदम फाइनली आप सोने जाओगे तो आपके दिमाग में ये इंसान ज़रूर घूमेंगे, ठीक है। आप उस चीज़ को समझ नहीं पाओगे कि वो प्यार हो रहा है या अट्रैक्शन हो रहा है या क्या लग रहा है, लेकिन आप इस इंसान को भूल नहीं पाओगे, इस इंसान को आप रेजिस्ट नहीं कर पाओगे, इस इंसान के ख्यालों को आप रेजिस्ट नहीं कर पाओगे, ठीक है। आपका ऐसा फील भी होगा कि पता नहीं मैं इनके तरफ ना चाहते हुए भी क्यों इंक्लाइंड हो रही हूँ या हो रहा हूँ, या फिर ऐसा क्यों हो रहा है कि सिर्फ हमारी थोड़ी सी बात हुई है या फिर हमने फर्स्ट टाइम एक दूसरे को देखा है तो ये इंसान का फेस मेरे दिमाग में बार बार क्यों घूम रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ, ठीक है। और क्यों मैं मजबूर हो जा रहा हूँ या हो रही हूँ इस इंसान के बारे में सोचने के लिए, ऐसा आपको फील होगा। सो इमोशनली आप कुछ फील नहीं करोगे ऑटोमेटिकली, बट स्टिल आपको ऐसा फील होगा कि कोई तो एक एनर्जी है जो आपको इनके तरफ गाइड कर रही है कि आपको इनके तरफ जाना चाहिए और आप इनके ख्यालों में घूमते रहोगे, ये चीज़ दिख रही है, ठीक है। और ये इंसान की इंप्रेशन ये रहेगी कि इनको ऐसा फील होने होगा कि मुझे मेरा सोलमेट मिल गया जिसे मैं ढूंढ रहा था या ढूंढ रही थी, अब मुझे इसके साथ डेटिंग स्टार्ट करना है और तरीके ढूँढने की मैं कैसे इसे अप्रोच कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है। तो आप दोनों की बहुत अलग-अलग तरीके से इंप्रेशंस रहेगी एक दूसरे के प्रति, बट जो भी चीज़ है मुझे लग रहा है कि ओवरऑल उसका आउटकम बहुत ही प्यारा सुनहरा निकल के आएगा, बिकॉज आप दोनों का बहुत ही सक्सेसफुल रिलेशनशिप, सक्सेसफुल मैरिज होगा एंड आप दोनों एक दूसरे के जीवन साथी भी हो। तो आप दोनों को रियलाइजेशन अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग तरीके से होगा, ठीक है। आपको ऐसा फील होगा universe is you know pushing you towards them and इनको तो ऑटोमेटिकली देनो कि यू आर दी वन और आपके साथ उन्हें मेहनत करना ही पड़ेगा ताकि you know आप दोनों का एक रिलेशनशिप या एक मैरिज बन सके। तो they will try their best and कहीं ना कहीं आपको ऐसा फील होगा कि मैं कुछ करना नहीं चाह रहा, नहीं करना चाह रही, but still I am feeling inclined towards that person. Okay so guys, ये थी आप लोग की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइज, तब तक के लिए बाय बाय, बाय फोर।